नमस्कार और कैसे हैं आप सब उमीद हैं कि आप सब बहतर ही होंगे ओर्लाइन ड्राइंग कमपेडिशन सेरीज के न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो में में टॉपिक पे आगे वढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दू कि चन्ना जयानात के द्वारा और्गनाइजड किये गए मेगा ओनलाइन कॉम्पिटीशन जो ओगस्ट से चला आ रहा है इसमें 15 से ज़्यादा कंपिटीशन हैं और आप मेडल ट्रॉफी सर्टिफिकेट विन कर सकते हैं इन फ्री पार्टिसिपेशन इसकी लाश्ट डेट फाइनली 15 नवंबर को है तो अगर आपको इसमें पार्टिसिपेट करना है तो आप कर सकते हैं इस विडियो में हम येट एन अधर फ्री ओनलाइन ड्रॉइंग कॉम्पिटीशन 2021 के बारे में डिसकस कर रहे हैं इसे और्गनाइज किया है वैंधाम सिटी ने जो एक गौवर्मेंटल और्गनाइजेशन है यानि ये गौवर्मेंट ड्रॉइंग कॉम्पिटीशन है और इसमें थीम यानि टॉपिक है स्टोरी स्वैप जिन लोगों को स्टोरी स्वैप का मतलब नहीं समझे आया वो लोग ध्यान से सुने मैं बारिकी से इस बात को समझा रहा हूँ फर्ष्ट आपको अपनी एक बुक पिक करनी है जैसे कि आपने हैरी पॉर्टर पिक कर ली फिर अपना एक ओन यूनिक करेक्टर ड्रॉ करना है जैसे कि आप डॉग ड्रॉ कर लिए और फिर ड्रॉ करनी है पिचर आप योर करेक्टर इन यॉर बुक सेटिंग और इसका एक जैमपल एक है कि आपने डॉग को भेजा टू हॉग वर्ट्स और आप यहाँ पर यह images देखकर भी अंदाजा लगा सकते हैं Prices have fun pop vinyals and books signed by popular children's authors और theme यानि topic है story swap 4 steps आपको follow करने है Pika children's book You are familiar with, create your own unique cartoon character Must be your own unique invention, no copies of famous characters Step 3, combine the setting and theme from your book and your character together Place your unique character in the setting of your book Get drawing, step 4, submit your drawing and entry from online or in person आप एक ही बार competition में entry कर सकते हैं Entries must be hand drawn on A4 paper और यह enter here link participation form है तो चलिए इसे देखते हैं इस पे click करते ही आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा पहले आपको यह privacy को लेकर description read करना है उसके बाद अपनी details fill करना शुरू कर देना है अपने entry की एक copy upload करनी है सिर्फ एक file होनी चाहिए 10 MB limit है और यह allowed types हैं बाकी यह details भी fill करें parent of the guardian consent में भी details को fill करें और फिर आपको यह terms and conditions fully read करने हैं और इन पे agree कर देना हैं पहले आप इनको read कर लीजिए और फिर आपको submit button पे click कर देना है उमीद है कि आप सभी को यह नई जानकारी अत्यन्ती पसंद आई होगी तो please इस वीडियो को like करें जादा से जादा share करें और अपना feedback comment section में जरूर बताएं साथ ही इस channel को subscribe करके bell icon को all पे click करें तो मिलते हैं फिर बहुत जल एक new information के साथ till then अपना बहुत ध्यान रखिए thanks for watching and stay connected forever